हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Siddharth sir यूट्यूब पर। आज के जो हमारे क्वेश्चन होंगे वो 21 अक्टूबर की इम्पोर्टेंट करंट पर होंगे, जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पर नए आए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही में बेल आइकन को भी ऑन कर दें। यदि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर एवं लाइक करना भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, चलते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में कौन सा देश फेस स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है? Option A America, option B Japan, option C South Korea, option D Singapore. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सिंगापुर। तो दोस्तों सिंगापुर देश देश फेस स्कैन करने वाला पहला देश बन गया है। और फ्रेंड मैं आपको फेस स्कैन के बारे में बताती हूँ। तो फेस स्कैन के माध्यम से सरकारी एजेंसियों, बैंकिंग सेवाओं और अन्य सुविधाओं को फेस स्कैन के साथ उपयोग कर सकेंगे और बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए इस सेवा को शुरू किया गया है। और दोस्तों फेस स्कैन जैसे राष्ट्रीय पहचान पत्र, पासपोर्ट और रोजगार पास के साथ किया जाएगा। तो फ्रेंड बात हुई है सिंगापुर की। तो फ्रेंड सिंगापुर एशिया महाद्वीप में स्थित है। सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। चलते हैं दोस्तों हम अपने दूसरे क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त आयोग की पहली बैठक वर्चुअली आयोजित की गई है? Option A Italy, option B Chile, option C Nepal, option D Britain. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चिली में। तो दोस्तों भारत और चिली देश के बीच संयुक्त आयोग की पहली बैठक वर्चुअली आयोजित की गई है। तो इस बैठक में दोनों देशों के बीच व्यापार, कृषि, स्वास्थ्य और अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी, संस्कृति और शिक्षा के क्षेत्र में आपसी सहयोग को बढ़ावा देने के बारे में चर्चा की, की गई है। और फ्रेंड बात हुई है चिली देश की, तो चिली देश दक्षिण अमेरिका में स्थित है। चलते हैं दोस्तों हम अपने तीसरे क्वेश्चन पर। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में लांसेट मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार भारत में जीवन प्रत्याशा बढ़कर कितने साल हो गई है? ऑप्शन ए साठ दशमलव छः वर्ष, ऑप्शन बी पचपन दशमलव चार वर्ष, ऑप्शन सी सत्तर दशमलव आठ वर्ष, ऑप्शन डी उनसठ दशमलव तीन वर्ष। तो फिर फ्रेंड लांसेट मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार भारत में जीवन प्रत्याशा बढ़कर सत्तर दशमलव आठ वर्ष हो गई है।
और जीवन प्रत्याशा एक व्यक्ति के औसत जीवन काल का अनुमान होता है। चलते हैं दोस्तों अपने चौथे क्वेश्चन पर। चौथा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में सीआरपीएफ और डीआरडीओ ने अपनी अनुसंधान और विकास क्षमता बढ़ाने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? Option A IIT Kanpur, option B IIT Madras, option C IIT Bengaluru, option D IIT Delhi. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number D IIT Delhi. तो दोस्तों सीआरपीएफ और डीआरडीओ ने अपनी अनुसंधान और विकास क्षमता बढ़ाने के लिए आईआईटी दिल्ली के साथ समझौता किया है। और friend R C R P E और डीआरडीओ ने आधुनिक उन्नत तकनीकों को बढ़ावा देने के लिए और जटिल चुनौतियों से निपटने के लिए आईआईटी दिल्ली के साथ समझौता किया है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य में पहली बार हींग की खेती शुरू हुई है? Option A Punjab, option B Himachal Pradesh, option C Haryana, option D Andhra Pradesh. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Himachal Pradesh. तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश राज्य में पहली बार हींग की खेती को शुरू किया गया है। तो फ्रेंड सबसे पहले हम आपको हींग के बारे में बता देते हैं। तो फ्रेंड हींग की हींग को भारत में मसाले के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर ये ये गहरे लाल या फिर भूरे रंग की होती हैं। और फ्रेंड हिमाचल प्रदेश के लाहौल खेती में सफल परीक्षण किया गया है। और फ्रेंड हींग की खेती ऊंचाई वाले और ठंडे इलाकों में की जाती है। तो फ्रेंड बात हुई है हिमाचल प्रदेश की, हिमाचल राज्य की। तो हिमाचल देश के बारे में जानते हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं, जो कि दोस्तों बीजेपी पार्टी से हैं। चलते हैं दोस्तों अपने छठवें क्वेश्चन पर। छठवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ C D D C A के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? Option A Saurabh Sharma, option B Rajkiran Rai, option C Rohan Jaitley, option D Deepak Mittal. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Rohan Jaitley. तो दोस्तों जो रोहन जेटली हैं वह दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष बने हैं। तो दोस्तों बात हुई है डीडीसीए की, तो इसकी फुल फॉर्म है Delhi and डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन और हिंदी में इसे दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ कहते हैं। डीडीसीए की स्थापना दोस्तों अठारह सौ तिरासी में हुई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष रोहन जेटली बन गए हैं। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। चलते हैं दोस्तों हम अपने सातवें क्वेश्चन पर। सातवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत और किस देश की नौसेना के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सेलिनेक्स का आठवां संस्करण आयोजित किया गया है? Option A Britain, option B Sri Lanka, option C Nepal, option D Japan. तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका। तो फ्रेंड भारत और श्रीलंका देश की ने नौसेना के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सेलिनेक्स का आठवां संस्करण आयोजित किया है। तो दोस्तों बात हुई है यहाँ पे सेलिनेक्स की, तो सेलिनेक्स की फुल फॉर्म है श्रीलंका इंडिया नेवल एक्सरसाइज। और श्रीलंका के त्रिंकोमली शहर में द्वितीय द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास का आयोजन किया गया है। और सेलिनेक्स अभ्यास का उद्देश्य दोनों देशों के बीच सेवाओं सेनाओं के बीच समुद्री क्षेत्र में आपसी सहयोग को मजबूत कराना और नौसेना जहाज़ों और विमानों की क्षमताओं के साथ अपनी समुद्री ताकत को प्रदर्शन कराना है। और दोस्तों जितनी भी मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप सभी को दे रही हूँ वह आप सभी के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगी। चलते हैं दोस्तों अपने आठवें क्वेश्चन पर। आठवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन ए बीस अक्टूबर, ऑप्शन बी इक्कीस अक्टूबर, ऑप्शन सी तेईस अक्टूबर, ऑप्शन डी बाईस अक्टूबर। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बीस अक्टूबर। तो दोस्तों बीस अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत वर्ष दो हज़ार दस में हुई थी और फ्रेंड इस दिवस को पाँच वर्ष में एक बार ही मनाया जाता है और विश्व सांख्यिकी दिवस 2020 की थीम है। चलते हैं दोस्तों अपने नौवें क्वेश्चन पर। नौवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में शुरू की गई आयुष्मान सरकार योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन ए कृषि, ऑप्शन बी शिक्षा, ऑप्शन सी स्वास्थ्य, ऑप्शन डी पेयजल। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्वास्थ्य से। तो दोस्तों आयुष्मान सलाहकार योजना स्वास्थ्य के क्षेत्र से संबंधित है। और फ्रेंड केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने आयुष्मान सरकार योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत सरकारी संस्थाओं को ग्रामीण इलाकों में अस्पताल, मेडिकल कॉलेज खोलने के से लेकर अन्य स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। चलते हैं दोस्तों अपने दसवें क्वेश्चन पर।
दसवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में कोरोना वायरस से निपटने में सबसे गरीबी देशों की सहायता के लिए किसने 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा का प्रस्ताव की घोषणा की है? Option A UNESCO, option B bank, option C केंद्र सरकार, ऑप्शन डी विश्व स्वास्थ्य संगठन। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विश्व बैंक ने। तो दोस्तों विश्व बैंक ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए गरीबी देशों की सहायता के लिए 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है और यह 25 देशों में दिया जाएगा। आपातकालीन वित्तीय सहायता का सबसे बड़ा हिस्सा दोस्तों एक अरब डॉलर हमारे भारत देश को दिया गया है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए। थैंक यू फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं इन्हीं इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।